Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
aamaadmiparty के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट anuragdhanda और कलायत से उम्मीदवार हमारे साथ हैं। अ, अनुराग जी, ARVIND KEJRIWAL जी आए थे, जनता से भी मिल रहे हैं, कितना प्यार मिल रहा है, कितना जो चुनावी कैंपेन है वो, अ, मजबूत चल रहा है?
देखिए, बहुत प्यार, बहुत जन समर्थन मिल रहा है, बहुत जबरदस्त जनसभा हुई है, लोगों का हुजूम उमड़ा था ARVIND KEJRIWAL जी को सुनने के लिए। लोग ये देखना चाहते थे कि ये कैसा इंसान है, ये कैसा व्यक्ति है जो पांच महीने बीजेपी ने जेल में रखा बिना किसी कसूर के, उसके बावजूद भी सीना तान के, गर्दन ऊपर करके स्वाभिमान के साथ आप लोगों से बात कर रहे हैं, आपके सामने आए हुए हैं। उनकी मुस्कुराहट देखने के लिए लोग आए थे कि इतने अत्याचार के बाद भी कोई मुस्कुरा कैसे सकता है। तो मुझे लगता है कि उनके आने से, अ, कैंपेन को बहुत बूस्ट मिला है, कार्यकर्ताओं का उत्साह बहुत ज्यादा बढ़ा है, पूरी ताकत के साथ कार्यकर्ता एक-एक गांव में, अ, जुट गए हैं डोर टू डोर कैंपेन करने में। उसके बाद पूरी आगे की प्लानिंग बना ली है, बूथ पे काम करने में जुट गए हैं। हमें पूरा यकीन है कि इस बार कलायत तीनों राज परिवारों को उनके किए की सजा देने वाला है और एक आम आदमी को विधानसभा भेजने वाला है।
पांच गारंटियों की आप बात करते हैं, क्या वो पांच गारंटी और, अ, लोग मतदाता विश्वास कैसे करें कि वो पांच गारंटी आप पूरी करेंगे?
देखिए, विश्वास का दूसरा नाम है ARVIND KEJRIWAL आज के दिन में। पूरे देश में ARVIND KEJRIWAL ब्रांड जाना ही इस चीज के लिए जाता है कि kejriwal की गारंटी मतलब काम के पूरा होने की गारंटी। HARYANA के लिए भी पांच गारंटी देके गए हैं ARVIND KEJRIWAL जी। चौबीस घंटे बिजली देंगे, मुफ्त बिजली देंगे, पहली गारंटी है। शानदार सरकारी अस्पताल बनाएंगे, मुफ्त में इलाज कराएंगे, दूसरी गारंटी है। शानदार सरकारी स्कूल बनाएंगे, मुफ्त शिक्षा देंगे, तीसरी गारंटी है। हर महिला को एक हजार रुपए की सम्मान राशि हर महीने देंगे, ये चौथी गारंटी है। हर युवा को रोजगार देंगे, सौ प्रतिशत रोजगार की गारंटी, ये पांचवी गारंटी है ARVIND KEJRIWAL जी की। तो मुझे लगता है कि इन पांच गारंटियों में सब कुछ आ गया, सारी चीजें इसके अंदर समाहित हो गई। तो, अ, ARVIND KEJRIWAL जी जब गारंटी देते हैं तो लोगों में विश्वास जगता है कि ये व्यक्ति कर सकता है और करवा भी सकता है। अगर हमारे समर्थन से कोई सरकार होती है, हमारे दम पे कोई सरकार बनती है, तो भी हमारे अंदर वो मादा है, वो हिम्मत है कि हम अपने काम करा सकते हैं, हम कुर्सी के भूखे नहीं हैं। ARVIND KEJRIWAL जी ने कुर्सी छोड़ दी दिल्ली की। अभी कौन ऐसा मुख्यमंत्री, कौन ऐसा नेता है देश में जो कुर्सी छोड़ दे, अ, इस बात के ऊपर कि कोई आरोप लगा रहा है उनके ऊपर। तो मुझे लगता है कि ये, अ, ऐसे आइडियल्स देख करके लोगों को ये भरोसा है कि ARVIND KEJRIWAL अगर गारंटी देके गए तो उस काम को जैसे मर्जी कराएं वो करा सकते हैं। जब दिल्ली हाफ स्टेट में करा सकते हैं तो यहाँ तो करा ही लेंगे।
तो गारंटी, अ, भाजपा भी देती है, गारंटी कांग्रेस भी देती है, क्योंकि उनके जो मैनिफेस्टो आए हैं उन्होंने गारंटी दे। तो आपकी जो पांच गारंटी है उनसे अलग कैसे है?
देखो, kejriwal जी ने जब गारंटी देनी शुरू की तो इन लोगों को लगा कि यार शायद इस गारंटी के नाम पे ही वोट मिल रहा है, पर उनको, उन्होंने उसके पीछे ARVIND KEJRIWAL जी की मेहनत नहीं देखी, ARVIND KEJRIWAL जी की समझदारी नहीं देखी, उनकी सोच नहीं देखी। बीजेपी और कांग्रेस को लगा कि हम भी ऐसे यूज करते हैं, गारंटी शब्द यूज करते हैं तो शायद हमें भी वोट मिल जाएगा। लेकिन नकल के लिए भी तो अकल चाहिए होती है जनाब।
ARVIND KEJRIWAL जी वाली अकल कहाँ से आओगे? इसलिए जब ये कहते हैं कांग्रेस वाले कि 300 यूनिट बिजली मुफ्त दे देंगे, तो लोग कहते हैं कि भाई हिमाचल में दे दी क्या, कर्नाटक में दे दी क्या? जब बीजेपी वाले कहते हैं कि दो हजार रुपए, इक्कीस सौ रुपए पता नहीं सम्मान राशि दे देंगे, कोई मैनिफेस्टो में इनके आया, तो लोग पूछते हैं कि 10 साल से क्या कर रहे थे भाई, 10 साल आपकी तो सरकार थी, दे देते अगर दे सकते थे तो। क्रेडिबिलिटी नहीं है उनकी बात में। और वैसे भी आपने देखा दुकानों पे लिखा हुआ कि हमारी कोई ब्रांच नहीं है, नकलचियों से सावधान। मैं तो सोच रहा हूं कि अपने दफ्तरों पे अब aamaadmiparty के ये लिखवा दें कि भाई हमारी कोई ब्रांच नहीं है, नकलचियों से सावधान, असली गारंटी सिर्फ केजरीवाल जी की है। केजरीवाल की गारंटी मतलब काम के पूरा होने की गारंटी।
अ, मनोहर लाल जी ने कल मंच से एक बयान दिया था कि जो दिल्ली से जो आए थे वो किसान नहीं थे, वो, अ, पंजाब के लोग किसान का मुखौटा पहन कर आए थे। क्या कहें?
मतलब पंजाब में किसान नहीं है या, अ, क्या कहना चाहते हैं खट्टर साहब? इन्हीं कारणों से तो उनको HARYANA से दूर भेजा था। साढ़े नौ साल में बीजेपी का भट्ठा बिठा दिया उन्होंने, उनको मुख्यमंत्री के पद से हटाना पड़ा बीजेपी को चुनाव लड़ने के लिए। अगर वो रहते तो चुनाव नहीं लड़ पाते, गांव में नहीं जा पाते। तो इसलिए उनको मुख्यमंत्री, अब भी उनको चैन नहीं है। फिर आ गए बीजेपी की लुटिया डुबोने, जो रही सही है उसको भी वो सिंगल डिजिट में लाके छोड़ेंगे बीजेपी को। मुझे लगता है, मुझे लगता है कि बीजेपी हाईकमान को जल्दी ये फैसला करना चाहिए कि उनको कैंपेन में उनको रखना है कि HARYANA से बाहर भेजना है, कैंपेन से अलग करना है, क्योंकि जितनी बार खट्टर साहब बोलेंगे उतनी बार बीजेपी की सीटें घटती चली जाएंगी।
अ, ARVIND KEJRIWAL जी ने मंच से बोला है कि, अ, अब की बार HARYANA में सरकार बनाने में aamaadmiparty की अहम भूमिका होगी। तो किस तरह की जो भूमिका है वो aamaadmiparty निभाने वाली है, और अगर सरकार बनाने में किसी का सहयोग देना पड़े या सहयोग लेना पड़े तो क्या भाजपा के साथ aamaadmiparty जाएगी?
नहीं, भाजपा के साथ तो सवाल ही पैदा नहीं होता। भाजपा ने तो HARYANA को बर्बाद किया है, भाजपा ने तो देश को बर्बाद किया है, हमारे युवाओं को बर्बाद किया है, हमारे महिलाओं के ऊपर अत्याचार किया है, किसानों के ऊपर अत्याचार किया है। भाजपा तो किसानों की गद्दार पार्टी है, उसके साथ तो सवाल ही पैदा नहीं होता। उसके साथ किसी प्रकार के स्टेज शेयर करने का या गठबंधन का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन जो ARVIND KEJRIWAL जी ने कहा वो प्रैक्टिकल सिनेरियो आज के दिन की जो स्थिति है उसके ऊपर बात की है। आज के दिन ये स्थिति है कि आज आप आज वोटिंग करा लो तो HARYANA में aamaadmiparty के बिना सरकार तो नहीं बनती कोई। इतनी ताकत तो हमारी आज के दिन में है जो हमको सर्वेज में अपने नजर आ रहा है। तो मुझे लगता है कि बहुत तेजी से पॉलिटिकल सिनेरियो रोजाना बदल भी रहा है। जब से ARVIND KEJRIWAL जी कैंपेन में आए हैं तब से रोजाना चुनाव उठ रहा है, लोग तीसरे विकल्प को गंभीरता से ले रहे हैं, aamaadmiparty की तरफ झुकाव बढ़ रहा है। अगर यही चलता रहा तो पांच सात दिन बाद बात करते हैं आप और मैं, हो सकता है तब हम ये चर्चा कर रहे हो कि क्या बहुमत में आएगी aamaadmiparty कि नहीं आएगी, तब ये चर्चा हो रही हो।
आप अक्सर मंच से ये जिक्र करते हैं, जनसभाओं में जिक्र करते हैं तीन राज परिवारों का। तीन राज परिवारों से मतलब क्या है कि कौन से वो तीन राज परिवार है और कलायत में उनकी क्या भूमिका है?
देखिए, राज परिवार किसी को तब कहते हैं जब वो खुद तो राज करे ही करे, साथ में ये चाहे कि मेरे हटने के बाद मेरा बच्चा राजा बने, तो ये तो राजशाही हो गई, ये लोकतंत्र कहाँ हुआ। कलायत पिछले तीस साल से तीन राज परिवारों के बीच में उलझा हुआ है। जयप्रकाश जी, कमलेश जी, रामपाल माजरा जी। बार बार बदल बदल के बदल बदल के कलायत की राजनीति इन्हीं तीन परिवारों में घूमती रही, लेकिन उसके बावजूद भी कलायत में कोई काम नहीं हुआ। मूलभूत सुविधाओं पे काम नहीं हुआ, स्कूल के काम नहीं हुए, अस्पताल के काम नहीं हुए, सड़क तो देख लोगे आप तो ये कहोगे गड्ढे में सड़क है कि सड़क में गड्ढे हैं, आप बता ही नहीं पाओगे, ऐसी हालत है। तो मुझे लगता है कि अब तीनों राज परिवारों से उब चुकी है जनता कलायत की और उनको एक चैलेंज दे रही है इस बार कि लोगों को ये समझ में आ गया कि जब राज परिवार हट जाएंगे तो अपने काम होने अपने आप ही शुरू हो जाएंगे। तो इस बार तीनों राज परिवारों को हटाने के मूड में है कलायत के लोग।
तो टक्कर में कौन है और आखिर में वोटरों को या कलायत की जनता को क्या मैसेज देना चाहते
कोई नहीं है टक्कर में, क्यों पड़े हो चक्कर में। आम आदमी जब इकट्ठा हो जाता है और आम आदमी जब चुनाव लड़ता है तो नेता कोई टक्कर में नहीं होता है। बड़े-बड़े नेताओं को जनता ने धूल चटाई है। इस बार भी आ, मुझे पूरी उम्मीद है कि पचास फीसदी में कलायत का आम आदमी होगा और पचास फीसदी में तीनों राज परिवार।
हैं?
Thank you.
तो ये थे anuragdhanda जी, जिन्होंने कहा कि कोई नहीं है टक्कर में, क्यों पड़े हो चक्कर में। अब की बार पचास फीसदी में aamaadmiparty है और पचास फीसदी में अन्य सभी पार्टियां, तो यानी जीत aamaadmiparty की ही होगी, ये दावा anuragdhanda ने किया है। कैथल से वीरेंद्र पुरी, HARYANA तक।